जवानी को उमर में अक्सर मन पसंदीदा चीजों को पुर्बानी देना पड़ता है मानो या ना मानो मगर हकेकत है जो लड़का इस जवानी में इस नौजवानी में इस किसरा अवस्था में अपने मन पसंदीदा चीजों को पुर्बान नहीं करता है तो उसे छोटी मोटी गल्थियों में फशा दिया जाता है अपने आप दोस्तों के मामले भी फश्च जाता है जो लड़का इस उमर में याकीन मानों ओमन पसंदीदा रिजल्ट को एचीव नहीं कर पाता हासिल नहीं कर पाता है उतना ही रिजल्ट में खुस हो जाता है हम्हां पुछ लोड़का ऐसा होता है कि आनीवले समय में उस रिजल्ट को लेकर फुटा पढ़ जाता है। में ल ход नौह होता है इसलिए अभी से इत्टना मेहनत करो अपने रूटिन के ही साब से मेहनत करो ताकि आनी वाले समय में न हम जितना मार्स खोज रहे हैं उतना आसानी से बिगाए तो अभी से क्या करना होगा अपने रूटिंग को अपने जो दिन्चर्या जो आप बनाए है उस दिन्चर्या को टाइम टू टाइम फुल फिल करना पड़ेगा टाइम टू टाइम टू 107 महिना में आप अपने रूटिन को कम से कम पांच घंटा पनाकर चलो तो जो लड़का अभी पांच घंट अभी तो शीजन चल रहा है चुटी का गर्मिक चुटी का शीजन चल रहा है ये 6-7 दिन में अपने आपको इतने दिमा पर इतना जयदा प्रेसर डालो बढ़ाई परियर्ट में पांच घंडा चो गंडा पोचिंग टाइम को निकाल कर आप्से चांटा इतना पितरीन तरीकों से टांदो ताकि अंदर से आवाज निकालें अंदर से आवाज आए क्यों हम कुछ कर सकते हैं तो इसल जानते को अब इसस्वावा जाता है जब हमेशा पढ़ तो हम कुछ ज्यादा घंटा अब पढ़ सकते हैं अब हमसे कुछ न कुछ हो सकता है जब ज्यादा पढ़ हो गना तो ऐसा ऐसा हाओ भाव ऐसा विचार जरूर आता है एक बार देह कर चलिए तो हम क्या पता रहे हैं बाबु अब कुछ लोड़का यह सुचता है कि डेली आप बता रहे हैं डेली 5-6 घंटा पढ़े तो कैसे पढ़े देखवां में एक तरीका बता रहे हैं पांच घंटा डेली पढ़ने का मतलब होता है कि आप अपने कोचिंग संथांसे अस्कूल से जितना सिलिबस आप पूरा कर चुके हैं उतना ज्यादा रिवीजन करो इतना ज् हैं कि कुछ चेप्टर आप किलीर कर चुके हैं उन सव चेप्टरों को जैसे मानलों कि 5-6 चेप्टर आप खतम कर तुछ हो जितना बी किये हो उन सब चेप्टरों के इतना बाढ़ रिवीजन कर लो कि software को में से कहीं सभी अगर objective subjective आता तो हमारा है उसमें से एक नंबर वह बायं दाये नहीं होगा दुश्रा बात कि यदि आप इतना साइंस पढ़ चुके हो उतना। रिविजिन चाहिए। उसमें सियादी कोहीं से रिकोर्षन आजये तो आपसे छुटनी नहीं चाहिए इस लेबल का त्यारी होने चाहिए और ये लेबल कैसे त्यारी हो सकता है अभी से पां से छोग घंटा करूपने बनाओ जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जाएगा समय की कमी समय आगे कम होता अगर पांच घंटा पढ़ने का अगर पांच से छोग घंटा अच्छा से पढ़ लेते हो यकीन मानों आने वाले समय में जो भी पेपर दोगे उसमें आच्छा पफंपर पाऊ जो लड़का अभी से भूंग रहा है एस कर रहा है तो उसके लिए कोई आच्छा रिजल्ट म अभी महनत अच्छा कर लेता है दूख कष्ट काट कर मेहनत कर लेता है अभाव में भी महनत कर लेता है यकीन मानों कि जब रिजल्ट आएगा ना उसके छेरे पर खुंसी रोगी वह खुंसी इस समय के वज़ा से होगा तो ऐसा मत करो अभी खुंस्या मनाने की जरूद नही कर रहे हैं यकीन मानिए आपका रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं हो रहा है तो आप यदि पांच से छो घंटा डिली पढ़ रहे हैं तो उपर वाला देखता है कि आपका कितना नंबर आ रहा है अगर आप इमंदारी से सच में पढ़ रहे हैं यकीन मानों अगर अब अब देखता है उसका सही हो जाता है तैसा होता है उपर वाले उसके साथ देते हैं तो जो आच्छा करम करेगा इमंदारी से पढ़ेगा उपर वाले उसके साथ देगे पूरे कायनाद उसे तौपर बनाने में जूट जाएगा तो कायनाद की काम करता काओ जेब आच्छा कर्म करते हो आच्छा इमंदारी से काम करते हो तो अभी से लग जाओ यह आप टेंसर में मत रहो कि क्या पड़िए अब इधर टाइम नहीं मिल पाता तो सुबह में 3-4 बज़ जाओ दूगहांटा उधर मार लो खाना खाने के बाद भी पढ़ सकते हो तो ऐसे एसे रोज रोज पड़ोगे न तो यह वो आदत बन जाएगा वहीं आदत आपको सब्खलता का जरिया होगा और वो सब्खलता आपकी कदम चुमा देगी तो ऐसी करो बेताब जब तक अपना मैंड सेंट नहीं रखो गना तब तक कुछ नहीं होने वाला अपना मैंड सेट रोज डेली बार डेली कॉम्स कम 5-6 घंटा रहो अपना ऐसा टाइम टेबल बनाओ कि 5-6 घंटा दुनिया हिले बट हमारा 5-6 घंटा तूटनी नहीं चाहिए जब ऐसे माइंड सेट रखोगे ना तो माइंड भी तीज रहेगा तो माइंड में रवा आ जाएगा पढ़ने का तरीका बदल जाएगा एक्स्प्रियेंस हो जाएगा वाल करनी का एकदम तजुर्बा हो जाएगा बहुत जीसे आगे मैं त कुछन सॉल्व करोगे तो ऐसा होगा जब माइंड सेट रखोगे तो ऐसा हो सकता है लेकिन डिली पढ़ना पढ़ेगा अपने आपसे ऐसे प्रमिस करो मैं कर सकता हूँ आइकें डूइट जब ऐसे अपने आपसे प्रमिस करते हूँ तो ऐसे आतुमेटिक हो जाता है करके देखो लेकिन याद रखना माता पिता के आखुपज़स अपना लेकर बैठे वह नो कि हमें इस काम करके दिखाना है तो आप कर सकते हो तुम्हारे उपर माता पिता पूरे घर परिवार के आस है कि यह लड़का यह लड़की कुछ कर सकता तो उस आस को तुड़ो मत लग जा पांसे छो गांट लगो पड़ो ओके